नमस्कार दोस्तों, टेरर लिंक के सबूत मिलने के बाद PFI यानी Popular front of India पर सरकार ने बड़ा एक्शन लिया है। उस पर पाँच साल के लिए बैन लगा दिया गया है। टेरर लिंक को लेकर सेंट्रल एजेंसी से मिले पुख्ता सबूत के आधार पर होम मिनिस्ट्री ने PFI और उसके आठ सहयोगी संगठनों पर पाँच साल का बैन लगा दिया है। इस संगठन पर पहले से ही बैन की मांग हो रही थी, मगर NIA और Ed की ताबड़तोड़ छापेमारी और पुख्ता सबूत मिलने के बाद केंद्र सरकार ने यह बड़ा फैसला लिया है। तो इस वीडियो में हम जानेंगे कि क्या है ये PFI और क्यों सरकार ने इस पर बैन लगाया है। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल पर आपको मिलेगी एकदम ऑथेंटिक जानकारी, वो भी एकदम आसान भाषा में। तो दबा दीजिए इस लाल बटन को।
27th of September, the central government has now banned the PFI.
Popular front of India और उसके आठ सहयोगी संगठनों को बैन कर दिया।
PFI का विवादों से पुराना नाता रहा है। राजस्थान और मध्य प्रदेश में हिंसा से लेकर यूपी के कानपुर में हुई हिंसा में भी PFI का नाम आया था। इतना ही नहीं, कर्नाटक में हिजाब विवाद और इसके बाद पैदा हुए तनाव के पीछे भी इसी का नाम लिया गया। सीएए प्रोटेस्ट में भी इसी पर जगह जगह तनाव फैलाने और हिंसा कराने का आरोप लगा। पटना के फुलवारी शरीफ में साजिश में भी इसी का नाम आया। साल 2016 में इस संगठन पर आरएसएस से जुड़े नेता की हत्या का आरोप लगा था। कई दंगों में भी इस संगठन का नाम आ चुका है। यही वजह है कि समय समय पर इस संगठन से जुड़े लोगों की गिरफ्तारी होती रही है और इसे बैन करने की मांग होती थी। PFI केरल से ऑपरेट होने वाला एक कट्टरपंथी इस्लामिक संगठन है, लेकिन इसका हेडक्वार्टर दिल्ली में है। यह 22 नवंबर 2006 को तीन मुस्लिम संगठनों के मिलने से बना था। इसकी स्थापना Karnataka forum for dignity, Kerala के नेशनल डेवलपमेंट फ्रंट और तमिलनाडु के मनिता नीति परसई के एक संघ के रूप में की गई थी। Popular front of India खुद को मुसलमानों के साथ वंचितों के हक में आवाज़ उठाने और उन्हें सशक्त बनाने वाला संगठन बताता है। सेंट्रल होम मिनिस्ट्री की ओर से मंगलवार की रात को एक नोटिस जारी किया गया, जिसमें केंद्र सरकार का मानना है कि PFI और उसके सहयोगी ऐसे कामों में शामिल रहे हैं जिससे लॉ एंड ऑर्डर पर असर पड़ा है। देश में कानूनों की व्यवस्था को कमजोर किया गया और आतंकवाद को फैलाया जा रहा है। इस नोटिस में कहा गया है कि ये संगठन देश के खिलाफ असंतोष उत्पन्न करने के इरादे से राष्ट्र विरोधी भावनाओं को बढ़ावा देने और समाज के एक विशेष वर्ग को कट्टरपंथी बनाने की लगातार कोशिश कर रहे हैं। होम मिनिस्ट्री ने कहा कि इन्हीं कारणों के चलते केंद्र सरकार को यह मानना पड़ा कि PFI की गतिविधियों को देखते हुए उसे और उसके सहयोगियों या मोर्चों को तत्काल प्रभाव से गैर कानूनी संगठन घोषित करना जरूरी है। केंद्र सरकार द्वारा जारी नोटिफिकेशन के मुताबिक PFI के अलावा आठ सहयोगी संगठनों को भी पाँच साल के लिए बैन कर दिया गया है। PFI के अलावा Rehab India Foundation, Campus Front of India, All India Imam Council, National Confederation of Human Rights Organisation, National Women Front, Junior Front, Empower India Foundation और रिहैब फाउंडेशन केरल जैसे सहयोगी संगठनों पर भी बैन लगाया गया है। अब सवाल ये आता है कि इस बैन से इस संगठन पर क्या असर पड़ेगा, क्योंकि होम मिनिस्ट्री ने PFI को गैर कानूनी संस्था घोषित कर दिया है और पाँच साल के लिए बैन लगा दिया है। इसका मतलब यह हुआ कि अब PFI यानी Popular front of India अब एक्टिव नहीं हो सकेगा, ना ही वह किसी भी प्रकार की गतिविधि को अंजाम दे सकता है और ना ही सरकार के एक्शन के बाद अब तो वह किसी कार्यक्रम को भी आयोजित नहीं कर सकता है और अब ना ही कोई उसका ऑफिस होगा। वह ना तो किसी से फंड ले सकता है और ना ही वह अपने नेटवर्क को मजबूत करने के लिए कोई सदस्यता अभियान चला सकता है। कुल मिलाकर PFI अब किसी भी तरह की गतिविधि में शामिल नहीं हो सकता है, इसलिए उसके टेरर लिंक कमज़ोर पड़ जाएंगे। तो ये थी PFI के बारे में पूरी जानकारी। आपको ये जानकारी कैसी लगी कमेंट में हमें ज़रूर बताइएगा। इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।